दोस्तों नमस्कार, हरे कृष्णा। स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। NBA के बारे में बात करेंगे, Memphis versus Golden State Warriors. तो पहला गेम बहुत ही कांटे का हुआ था, सिर्फ वन पॉइंट के मार्जिन से जीएसडब्ल्यू मैच जीता था और ये मुकाबला भी उतना ही कांटे का हो सकता है। लेकिन इंजरी न्यूज़ सबसे पहले जान लीजिए दोस्तों, दो प्लेयर्स को क्वेश्चन बताया जा रहा है, डेजमंड बेन को और थॉम्सन को। उसमें से लग रहा है कि नाइन्टी नाइन परसेंट ऑलमोस्ट कन्फर्म है कि क्ले थॉम्सन खेलेगा, लेकिन डेजमंड बेन का कन्फर्म नहीं है, उसकी आपको वेट करना है न्यूज़ का, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी दोस्तों स्टार्टिंग लेवल देख सकते हो, जहाँ मरन डेजमंड बेन खेला मेरे ख्याल से खेल सकता है तो वही स्टार्ट करेगा। उसके बाद दोस्तों डेजमंड बेन लास्ट गेम में क्यों फ्लॉप हुआ उसका भी एक रीज़न है, वो मैं आपको बाद में बता दूंगा। उसका डिलन ब्रुक्स है, यहाँ पे क्लार्क तो बेन से खेलेगा, यहाँ पे जैक्सन स्टार्ट करेगा, टिलमैन ये दोस्तों उसकी स्टार्टिंग लेवल, लेकिन मेरे ख्याल से कल कुछ चेंज हो सकता है या तो ये सही रहने देंगे, ठीक है, वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उसके बाद करी है, क्ले थॉम्सन है, उसके बाद यहाँ पे गैरी पैतन ने लास्ट गेम में स्टार्ट किया था, हो सकता है जॉर्डन पूले स्टार्ट करे तो वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों ड्रीमोन ग्रीन हो सकता है, ये देख सकते हो स्टार्टिंग लाइनअप, ठीक है। वॉरियर्स का दोस्तों लास्ट गेम देख सकते हो बहुत ही टक्कर का हुआ था, जिसमें दोस्तों जॉर्डन पूले ने बेंच से आके 31.8 रिबाउंड, 9 असिस्ट, 2 स्टील करके मैच जीता दिया था गोल्डन स्टेट वॉरियर्स को। स्टीफन करी 24.3 रिबाउंड, 4 असिस्ट। उसके बाद एंड्रू विगिंस दोस्तों देख सकते हो 17.8 rebound, 1 assist. Gary Payton 8.6 rebound, 3 assist, block steal. उसके बाद क्ले थॉम्सन 15.3 असिस्ट, 1 ब्लॉक, 2 स्टील। उसका यहाँ पे ऑटो पोर्टर 22 मिनट और ड्रीमन ग्रीन को सिर्फ 17 मिनट ही खेलने के लिए टाइम मिला था, आप देख सकते हो। मैंने उसका कोई फाउल ट्रबल देखा नहीं था, ठीक है, और उसने 5 टर्नओवर किए थे। तो ये है स्टार्टिंग लाइनअप और dream11 का टीम, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो ये सेम टीम से बहुत सारे लोग विनिंग कर रहे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एसएल मिलेगा, यहाँ पे आपको जीएल मिलेगा, आप देख सकते हो। और आज की ही बात करूँ तो आज यहाँ पे देख सकते हो ग्रैंड लीग फर्स्ट टाइम, आप अगर हमारी वीडियो भी काफ़ी सारे टाइम से देख रहे हो तो एक ना एक दिन ज़रूर आप ग्रैंड लीग विन करोगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है हम अच्छी तरीके से आपको समझाते हैं कि कौन कौन से ऐसे प्लेयर्स है जो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, एसएल की टीम कौन सी बना सकते हो। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है, ज़रूर से ज़रूर आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है, ये फ्री है। वॉरियर्स में दोस्तों बेंच से आने के बाद लास्ट के दो गेम में लूनी अच्छा खेल रहा है, उसके क्रेडिट के मुताबिक खेल रहा है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक ग्रिजलीज का परफॉर्मेंस है। ग्रिजलीज में जेरेन जैक्सन जूनियर दोस्तों 33.10 रिबाउंड और जा मोरेंट 34.9 रिबाउंड, 10 असिस्ट और 3 स्टील किए थे। उसके बाद डेजमंड बेन तो बिल्कुल ही फ्लॉप हुआ था। और बात करें तो दोस्तों डिलन ब्रुक्स ये भी दोस्तों दो खिलाड़ी की वजह से मैच हारे थे। बाकी ब्लेंडर क्लर्क अच्छा खेल गया था, 12.9 रिबाउंड और उसने 2 ब्लॉक किए थे। उसके बाद सडनली दोस्तों मेल्टन को ट्राई किया था, उसने 25 मिनट खेला था, 14.7 रिबाउंड, 3 steal, 1 block, 1 assist score किया था, ये काफ़ी अच्छी बात है। और थाइस जोन को दोस्तों सिर्फ 12 मिनट, वरना उसको काफ़ी अच्छा टाइम मिलता था खेलने के लिए।
अभी दोस्तों dream11 team के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जा मरेंट काफ़ी दोस्तों अच्छी पिक है स्टार प्लेयर के लिए, ठीक है, तो उसको ले सकते हैं आप। चाहे तो दोस्तों वाइस कैप्टन के लिए दो अच्छी पिक है, स्टेफन करी है और सेंटर में जो आपको जैक्सन दिख रहा है वो अच्छी पिक है, ठीक है। इसमें मैं आपको ग्रैंड लीग की पिक्स भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले डेजमंड बेन क्या कर सकता है ये आपको मैं बता दूं दोस्तों। उसको गार्ड करने के लिए दो इलीट डिफेंडर है यहाँ पे, क्ले थॉम्पसन और स्टीफन करी। और उसने दोस्तों डेजमंड बेन ने पांच यहाँ पे अटेम्प्ट किए थे थ्री पॉइंटर, उसमें से सिर्फ एक ही मेड किया था, वरना थ्री पॉइंटर अच्छा कर सकता था, ठीक है। तो ये दिक्कत रही है डेजमंड बेन को, लेकिन काफ़ी अच्छा दोस्तों एग्रेसिव खिलाड़ी है, कल के गेम के लिए वापसी भी कर सकता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जा मरेंट अभी दोस्तों स्टेफन करी को हम लेंगे क्योंकि स्टार्ट कर रहा है, प्लेऑफ का खिलाड़ी है, ज़रूर हम ले उसको ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों कोई आपके बड़े खिलाड़ी आपको नहीं चाहिए। और दोस्तों जॉर्डन पूल ऐसा नहीं है कि लास्ट गेम में जितना अच्छा परफॉर्मेंस किया उस गेम में इतना ही अच्छा काम करे, ऐसा नहीं है। उसके आगे दोस्तों डेजमंड बेन भी निकल सकता है क्योंकि दोस्तों अच्छा है। और ये मुकाबला दोस्तों मेम्फिस के ही होम कोर्ट पे होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे डे मेल्टन की बात करूँ तो मेल्टन काफ़ी अच्छा होगा क्योंकि लास्ट गेम में उसको मौका मिला था। ये भी हो सकता है कि इसको भी मौका ना दे, उसकी जगह दोस्तों थाइस जोन्स को मौका दे। लेकिन लास्ट गेम में अच्छा काम किया था, चौदह पॉइंट सात रिबाउंड या दो या तीन स्टील किए थे, ये अच्छी बात है। उसके बाद स्मॉल फॉरवर्ड दोस्तों विगिन्स जो है ना ग्रैंड लीग की पिक से, डिलन ब्रुक्स ग्रैंड लीग की पिक है, स्मॉल लीग के लिए पोर्टर है। पोर्टर अच्छा काम नहीं करेगा बहुत ज़्यादा, लेकिन क्रेडिट इशू की वजह से अब से कम क्रेडिट का है वो हमें पिक करना पड़ेगा, ठीक है। शायद दोस्तों आइगेलोडा पिक मत करना, आउट होगा शायद, ठीक है। मॉर्निंग में फाइनल अपडेट सेंड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पंद्रह क्रेडिट ब्लेंडेड क्लास से खर्च करने से पहले आप यहाँ पे चौदह पॉइंट पाँच क्रेडिट यहाँ पे ग्रीन पे खर्च करें। उसके बाद यहाँ पे जो है जैक्सन भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, तो जैक्सन को हम लेंगे और लूनी यहाँ पे लेंगे, ठीक है। हमारे पास दोस्तों ट्वेंटी एट क्रेडिट बचा है, हम पूले को ले सकते हैं। हमारे पास दोस्तों ग्यारह क्रेडिट अभी बचा है, तो ग्यारह क्रेडिट में तो कोई उतना अच्छा आएगा नहीं, तो चेंज कर सकते हैं वो लोग को जो यहाँ पे शायद दोस्तों एक और यहाँ पे दोस्तों ये सारा चेंज आप कर सकते हो। हमने दोस्तों करी को ही निकाल दिया, यहाँ पे मरण को एसपी बना देंगे। वाइस कैप्टन दोस्तों हम जैक्सन को बनाएंगे, ठीक है, ये हो सकता है। अगर आपको करी ही लेना है तो भाई लोग आपको पूले को निकालना पड़ सकता है, या शायद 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 यहाँ पे तो कम हम क्रेडिट के लिए यहाँ पे ही निकालना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा क्रेडिट दोस्तों हमारे पास बचेगा, तो कोई बात नहीं दोस्तों। यहाँ पे अच्छा खिलाड़ी विगिन्स आ सकता है, उसको हम ले लेंगे इस तरह से। और क्ले थॉम्पसन की जगह मैं अभी दोस्तों डेजमंड बेन को ही लेने के पसंद करूँगा। इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हो, एक खासकर ग्रैंड लीग के लिए है, ठीक है। सॉरी दोस्तों ए एस एल के लिए भी हो सकता है, अगर आपको करी को लेना है तो आपको बीच में से एक बड़ा खिलाड़ी निकलना ही पड़ेगा। यहाँ पे बस आपको ये चेंज करना है कि डेजमंड बेन की जगह आपको क्ले थॉम्पसन लेना है या डेजमंड बेन लेना है, बस आपको यही सोचना है, ठीक है। तो बाकी ये करी वाला कॉम्बिनेशन है, इसमें स्टार प्लेयर मरन रख सकते हो, वाइस कैप्टन करी रख सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पे गेरी पैतन भी काफ़ी अच्छी पिक है, अगर आपको उसको लेना है तो यहाँ पे दिक्कत ये है कि दोस्तों यहाँ पे हमें पोर्टर लेना है, यहाँ पे लून, क्योंकि दोस्तों सबसे कम क्रेडिट का मैं एसएल की बात कर रहा हूँ। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पे ब्रुक्स और विगिन्स तो अच्छा ही है, ये यहाँ पे दोस्तों ब्लेंड क्लास से अच्छा है कि आप पंद्रह क्रेडिट यहाँ पे खर्च ना करके एसएल की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें आप जैक्सन है और यहाँ पे अगर हम पोर्टर लेंगे, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मरंट लेंगे, यहाँ पे मिल्टन लेंगे, तो दोस्तों अगर हमने यहाँ पे पैतन और क्रेडिट लिया तो हमारे पास बीस क्रेडिट बचेंगे, जिसका कोई मतलब नहीं है। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पे ब्लेंडर क्लार्क की जगह आपके पास टेन पॉइंट फाइव क्रेडिट को डीएम ब्रुक्स ले सकते हैं, ये भी दोस्तों ग्रैंड लीग में काम आ सकता है। और एक और कॉम्बिनेशन बन सकता है, आप यहाँ पे लूनी को लो, ब्रुक्स की जगह आपके पास सॉरी यहाँ पे पोर्टर की जगह आप सत्रह क्रेडिट या तो दोस्तों यहाँ पे ग्रीन ले लो, और यहाँ पे बस उतना ही होगा, वरना दोस्तों आपको क्रेडिट इश्यू आएगा, ठीक है। तो बाकी तो दोस्तों ग्रैंड लीग की पिक्स यहाँ पे बता दो आपको, ड्रीम ऑन ग्रीन हो सकता है, ब्लेंडर क्लार्क हो सकता है, इंदर विगिंस तो मैंने बता दी, डिलन ब्रुक्स है और डेजमंड बेन के बारे में बता दिया, तो बस उतना ही हो सकता है, ठीक है। तो आगे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आगे अपडेट मिलेगा।